बॉलिवूट के दिवंगत अबनेता सुनील दत की आज 94.00 बर्थ अनवर्सरी है। इस सुपरस्टार का जन्म आजी के दिन 6 जून 1939 को पंजाब ब्रिटिश इंडिया में हुआ था। सुनील जिन्होंने अपने करियर की शुरुवात एक रेडियो एंकर के तौर पर की थी। कई दिनों तक रेडियो में काम करने के बाद उन्होंने रेलवे प्लेटफॉर्म 1955 से बॉलिवूट में अपना डेव्यू किया था। लेकिन उन्हें स्टार डब मिला 1957 में रिलीज सु आज भी क्लासिक फिल्मों में गिनी जाती हैं। नंबर एक यादें। साल 1964 में आई यह एक आर्ट फिल्म थी। इस फिल्म में सुनिल दत ने अकेले ही आक्टिंग की थी। सुनिल दत ने इस फिल्म में प्रॉप्स के साथ आक्टिंग की थी। इसके अलामा यह फिल्म भा नमबर दो गुम्रा साल 1963 में आई सुनिलदत की ये रोमेंटिक ड्रामा फिल्म दर्शकों को काफी पसंद आई थी इस फिल्म को भी आज शोप्रा द्वारा निर्देशित किया गया था और उन्होंने इस फिल्म को खुद ही प्रेड्यूस किया था इस फिल्म में सुनिलदत ने राजेंद्र का किरदार निभाया था इस फिल्म की कहानी एक मीना नाम की लड़की के इर्द गिर्द गुमती है इस फिल्म का सस्पेंस काफी ज़्यादा ही खतरनाग था इस फिल्म में सुनिलदत और किशुर कुमार की कौमिक टाइमिंग ला जवाब थी इस फिल्म ने दर्शकों को काफी ज़्यादा हंसाया था ये फिल्म साल 1968 में रिलीज हुई थी इस फिल्म को जोती सुरूप द्वारा निर्देश दिया गया था ये फिल्म बॉक्स आफिस पर भी हिट साबित हुई थी नमबर चार मदर इंडिया 1957 में आई इस फिल्म ने सुनिलदत को असली स्टार डम दिया था इस फिल्म में उनका बिर्जू डकैत वाला किरदार सब को काफी पसंद आया था इस फिल्म में सुनिलदत का डायलोग लाला मेरे मा के कंगन दे दे आज भी एक आईकॉनिक डायलोग के रूप में गिना जाता है नमबर पांच मुन्ना भाई M.V.B.S साल 2003 में हाई इस फिल्म मुन्ना भाई M.V.B.S को भला कौन भूल सकता है इस फिल्म में सुनिलदत और सम्यदत की बाब बेटे की जोड़ी में सभी को भाउग कर दिया था फार मोर वीडियोज सब्सक्राइब लह रहे हैं